हेलो बच्चों, तो अब हम करने जा रहे हैं practice part of government budget. बच्चों आपने इतने सारे फॉर्मूले किए हैं, उसके बेसिस पे कुछ क्वेश्चंस हैं जो हमें करने पड़ेंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन है ये वाला, जिसके अंदर रेवेन्यू रिसिप्ट है 100 लाख, कैपिटल रिसिप्ट है 50 लाख और revenue deficit है 25 लाख। हमें निकालना क्या है? रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। बच्चों देखो, अगर हमें रेवेन्यू एक्सपेंडिचर निकालना है तो हमें कैपिटल रिसिप्ट की तो कोई ज़रूरत है नहीं, ठीक है। तो हम फॉर्मूला लिखते हैं पहले, revenue expenditure is equal to, sorry, revenue deficit is equal to revenue expenditure minus revenue receipt, ठीक है। तो revenue deficit कितना है यहाँ का? 25 लाख। रेवेन्यू एक्सपेंडिचर हमें निकालना है और रेवेन्यू रिसिप्ट्स हैं 100 लाख। तो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कितना हो गया? 25 plus 100, that is equal to 125 lakh. Is that clear? तो ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन कवर हो गया। देखिए अब सेकंड क्वेश्चन, इसके अंदर आपको बजट डेफिसिट निकालना है। That means क्या निकालना है हमें, कौन सा फॉर्मूला लेना पड़ेगा जो सबसे पहले किया था? तो बजट डेफिसिट किसके इक्वल होता है? टोटल एक्सपेंडिचर में से टोटल रिसिप्ट्स को हम माइनस कर दें तो क्या आ जाता है हमारे पास? बजट डेफिसिट आ जाता है, ठीक है। तो टोटल एक्सपेंडिचर कितना होगा हमारा? Revenue expenditure plus capital expenditure, that is 30,000 plus 50,000 में से हम टोटल रिसिप्ट्स माइनस करेंगे, कितनी है revenue receipt? 40,000 plus capital receipt कितनी है? 30,000, ठीक है। तो ये कितना हो गया? 80,000 में से हम माइनस करेंगे 70,000, कितना रह गया? 10,000। तो ये 10,000 क्या है हमारा? ये करोड़ में है, तो 10,000 करोड़ हमारा बजट डेफिसिट है। Then आया fiscal deficit क्या है, कैसे निकलेगा? बच्चों आपको पता ही है फॉर्मूला तो। तो fiscal deficit total borrowing requirements बताता है आपको। बच्चों देखो, वैसे तो ना कई बार क्या होता है क्वेश्चन के अंदर टोटल बोरोइंग्स दे रखी होती है या बोरोइंग्स दे रखी होती हैं, तो बच्चों वही हमारा fiscal deficit होता है। आप दोबारा से निकालने मत लग जाना। इस क्वेश्चन में ऑल तो नहीं दिया हुआ हमें, तो हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ फाइंड आउट करना पड़ेगा। तो fiscal deficit का फॉर्मूला क्या होता है? Total expenditure minus total receipt except borrowings.
ठीक है, या नेट ऑफ बोरोइंग। तो यहाँ टोटल एक्सपेंडिचर कितना है, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड। इसमें से टोटल रिसिट्स माइनस करेंगे और वो कितनी है, revenue receipts plus non debt capital receipt. अब रेवेन्यू रिसिट कितनी थी वो मैं सीधा लिख ही रही हूँ यहाँ पे, वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है। और इसके अंदर हम ऐड करेंगे capital receipt net of borrowing. इसमें नॉन डेट कैपिटल रिसिट मतलब इसके अंदर से हमने वो निकाल रखा है पहले से, इसमें इंक्लूड नहीं हुआ हुआ, ठीक है। तो ये हमारा टोटल कितना हुआ, वन लाख थर्टी थाउजेंड। तो हमारा कितना आ गया, ट्वेंटी थाउजेंड आ गया। ट्वेंटी थाउजेंड क्या, fiscal deficit, ये हमारा fiscal deficit है। Okay, then comes one more question, बस ज्यादा नहीं करा रही। तो सबसे पहला revenue deficit क्या करना है, revenue deficit किसके इक्वल होगा, revenue expenditure minus revenue receipts. Revenue expenditure कितना है वन टेन, रेवेन्यू रिसिट कितनी होती है। अब बच्चों देखो यहाँ रेवेन्यू रिसिट के नाम पे नहीं है, यहाँ पे पता है क्या दिया हुआ है, टैक्स रेवेन्यू और नॉन टैक्स रेवेन्यू, उनको प्लस करना पड़ेगा। तो टैक्स रेवेन्यू फिफ्टी है, नॉन टैक्स रेवेन्यू थर्टी है, टोटल एट्टी हो गया। वन टेन में से माइनस किया तो कितना आ गया, थर्टी लाख आ गया हमारा revenue deficit. Second part fiscal deficit निकालना है। बच्चों देखो क्या यहाँ पर आपको बोरोइंग्स दे रखी है, नहीं दी, तो हमें फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। Fiscal deficit is equal to total expenditure, total expenditure कितना हो जाएगा, capital expenditure two ten plus revenue expenditure one ten में से हम माइनस करेंगे रेवेन्यू रिसिट्स, रेवेन्यू रिसिट्स हमने फिर प्लस करनी पड़ेंगी ऊपर जैसे हमने की थी एट्टी हो गई ना, plus capital receipt net of borrowing वो करके दे रखी है और वो कितनी है वन फोर्टी। तो हमारा टोटल एक्सपेंडिचर कितना आ गया थ्री ट्वेंटी, ठीक है। और टोटल रिसिट्स कितनी आ गई, एक्सेप्ट बोरोइंग, वो आ गई हमारी वन फोर्टी प्लस एट्टी, टू ट्वेंटी, ठीक है। तो हमारा हंड्रेड आ गया, हंड्रेड लाख क्या चीज, fiscal deficit. बच्चों अब हमारा ये fiscal deficit आ चुका है, अब हमें क्या निकालना है, इंटरेस्ट पेमेंट। तो इंटरेस्ट, सॉरी, अब हमें निकालना है primary deficit, सी पार्ट।
primary deficit किसके इक्वल होगा? fiscal deficit में से मैं इंटरेस्ट पेमेंट को माइनस करूंगी तो मेरे पास क्या आ जाएगा? primary deficit. ठीक है, fiscal deficit कितना था? हंड्रेड, और इंटरेस्ट पेमेंट आप देख सकते हो ट्वेंटी है, तो मैं यहाँ पे हंड्रेड ले रही हूँ, ये ट्वेंटी आ गया, तो मेरा primary deficit कितना आ गया? एटी लाख। ठीक है, दैट मीन्स मुझे करंट ईयर के लिए भी एटी लाख बोरो करने पड़ेंगे। क्लियर हो गई बात? देन कम्स, ऐसे वाले एग्जाम्पल भी आएंगे, ऐसे क्वेश्चंस भी आते हैं। Giving reason state whether the following is a revenue expenditure और कैपिटल एक्सपेंडिचर। तो एक्सपेंडिचर ऑन स्कॉलरशिप, गवर्नमेंट को, गवर्नमेंट का खर्चा है, क्या गवर्नमेंट का कोई एसेट क्रिएट हुआ इस खर्चे पे, या गवर्नमेंट की कोई लायबिलिटी रिड्यूस हुई? बोलो नहीं ना। तो ये हमारा कौन सा हुआ? रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है। ये हमारा क्या है? रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। दूसरा expenditure on building a bridge, अब उसका एसेट क्रिएट होगा तो ये capital expenditure. Expenditure on collection of taxes कोई नहीं होगा तो revenue expenditure. Expenditure on purchasing computer, हाँ एसेट क्रिएट हो रहा है तो कैपिटल एक्सपेंडिचर। ठीक है, तो इसके रीजन के साथ आपको एक्सप्लेन करना है। ऐसे ही हम रिसिट्स वाला पार्ट भी ले लेते हैं, रेवेन्यू रिसिट है या कैपिटल रिसिट है। टैक्स रिसिट बताओ, revenue receipts neither creates liability nor reduces the asset. Disinvestment capital receipt. Recovery of loan, loan recover हुआ, पैसा आया, ठीक है, रिसिट है। और इससे होगा क्या, हमारे डेटर्स कम हो जाएंगे तो हमारा ये कैपिटल रिसिट है। प्रॉफिट्स ऑफ पीएसयू बताए हुए थे ना मैंने पहले भी, इस, इससे पहले वाली videos में, that is revenue receipt. Again thank you, practice part is also over. अब आपका चैप्टर कंप्लीट हो चुका है, ठीक है, थैंक यू।